हलो वेल्कम बैक टू आवर चैनल कैसे हैं आप सब आसा करती हूं कि आप लोग अच्छे होंगे मैं भी अच्छी हूं और यहां पर मैं त्यार हो रही थी मंदी चानी के लिए अपने गाउंवाले सिभ मंदी तो जैसे हर जगा मंदीर वगएरा का पट बंदी है तो यहां भी बंद है बट आज के दिन सोमबार के दिन थोड़े से पट खोले गए हैं गिने चुने एक दो लोग को ही अंदर जाने दे रहे हैं उसके बाद फिर वो निकल जा रहे हैं तो दूसरे को जाने दे रहे हैं जादा भीरवार नहीं है नहीं तो हर साल बहुत धूमधाम से यहां शोमबार की दिन पूजा होता था और गाउं में जैसे मेले लगते हैं वैसे मेला भी लगता था बट आप देख सकते हैं बहुत कम लोग हैं दो चार जा रहे हैं तो दो चार आ रहे हैं मतलब इस तरीके से बिलकुल भी भीरवार नहीं है वरना यहां पे बहुत भीर लगती है हर साल सावन में तो बस हम लोग वेट करते हैं जब भीखलते हैं तो दूसरी पुजा करने जा रहे हैं, तो कुछ ही इस तरीके से ही पूजा हो रही है, थोड़ा social distance maintain करके, और एक family member है, वो जा रहे हैं, बाकी के दूसरी family member फिर अंदर जाके फूजा कर रहे थे तो बहुत ख्याल रखा गया था जो प्रभंदक थे मंदिर के वह पूरा ख्याल रख रहे थे पूजा पार्ट का तो चलिए फिर मैं पूजा कर लेती हूँ उसके बाद मिलती हूँ आप लोग से थोड़ी दिर बार झाल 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 कोई नहीं मजबूत हो गया कोई नहीं मजबूत हो गया गर का बाहर का व्यू किस तरीके से है तो चार तरफ हड़ी आली है और ये मेरा गैरेज इरिया है गैरेज है बना हुआ जहां गारी वगएरा बाइक लगी रहती है और बस मेरे दरवाजे पे गाए भी है चार गाए है आपको मैं दिखाती हूँ उसका सेट गाए का और इधर देख सकते हैं कुछ लोग आए हुआ हैं बैठे हुआ हैं जिन मेरे चाचा हैं और फुफा जी भी है उन लोग से मैं बाद में कभी मिलवाओंगी और ये कुछ बाहर से मेरा व्यू है घर का और ये गाए का शेड है चार गाए है अभी दरवाजे पे और बस चलिए तो फि तो सुचाएं कि आप लोग के साथ सेयर करूं तो चलिए फिर ब्लॉग का यहीं पेहिंट कर देंगे बहुत खुब्सूरत मेरा गाओं है तो मैं ब्लॉग का यहीं पेहिंट कर दूगी और मिलूंगे आप लोग से दूसरे नए वीडियो ब्लॉग में थैंक्स पूवचिं बढ़े